भारत में कोई सिर्फ़ ना नहीं कहता। वे कहते हैं, ना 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 ना। क्या हम किसी को भी किसी भी बात के लिए हाँ कह सकते हैं?
मेरा एक सवाल है, हम ना कहना कैसे सीखें? जब आप जानते हैं कि कोई चीज़ ऐसी है जिसके लिए हाँ कहना आपके ऊपर गलत असर डालेगा, लेकिन फिर भी आप
आपको उन्हें व्हाट्सएप पर मैसेज भेजना चाहिए। no.
क्योंकि मेरे साथ कई बार ऐसा होता है कि मैं ना कहना चाहती हूँ, लेकिन ये सोचकर कि दूसरा इंसान कैसा महसूस करेगा, मैं हाँ कह देती हूँ। तो इसे हम कैसे रोकें?
मैं जानता हूँ आप किस संबंध में पूछ रही हैं। नहीं नहीं नहीं। मेरा मतलब वो नहीं था। मेरा वो मतलब नहीं था। मेरा मतलब है जीवन की छोटी छोटी चीज़ें, ये और वो। लेकिन मैं हमेशा लोगों को प्रेरित करता रहा हूँ कि हर चीज़ के लिए हाँ और हाँ कहें।
To say,
अगर मैं पूछूँ हाँ या ना तो मेरे आसपास के लोग हमेशा कहते हैं, सद्गुरु जवाब हमेशा हाँ है, बताइए क्या करना है। तो आपको हर चीज़ के लिए पूरी तरह से हाँ कहने के लिए एक महत्वपूर्ण चीज़ यह है कि आपको ईमानदारी और भरोसे का माहौल पैदा करना होगा। हुँ? अगर आप ईमानदारी और भरोसे का माहौल बनाते हैं तो हम सब पूरी तरह से हाँ कह सकते हैं। जब हम जानते हैं कि कोई भी हमारी हाँ का गलत इस्तेमाल नहीं करेगा, तब हम हर चीज़ के लिए सौ फ़ीसदी हाँ कह सकते हैं, है ना? हमें इसी के लिए प्रयास करना चाहिए। अगर पूरी दुनिया में यह संभव नहीं है तो आप कम से कम अपने आसपास एक छोटा दायरा ऐसा बनाएँ जहाँ हम हाँ कह सकें और कोई समस्या ना हो, कोई इस हाँ का गलत इस्तेमाल ना करे। बहुत महत्वपूर्ण है। सभी के स्वस्थ विकास के लिए यह बहुत महत्वपूर्ण है कि आप कम से कम अपने आसपास जीवन का एक छोटा दायरा ऐसा बनाएँ जहाँ आप पूरी तरह से हाँ कह सकें, जहाँ आप बिना किसी डर या पक्षपात के पूरे हाँ हों। ये आपको तैयार करना चाहिए। अगर आप ये नहीं बनाते हैं तो आप हमेशा डर में जिएँगे।
being exploited is one thing, being li- living in a fear of exploitation is actually more damaging than exploitation itself.
फ़ायदा उठाए जाना एक बात है। फ़ायदा उठाए जाने के डर में जीना असल में फ़ायदा उठाए जाने से ज़्यादा नुकसान पहुंचाता है। तो आज हम एक ऐसी दुनिया बना रहे हैं जहाँ इसके पीछे वजह भी है। मैं किसी आदर्श दुनिया में रहने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ, मैं जानता हूँ दुनिया कैसी है, लेकिन मैं कह रहा हूँ कि आपको अपनी छोटी दुनिया बनानी चाहिए जहाँ आप हाँ कह सकें और उस हाँ का कोई नतीजा ना हो। यह महत्वपूर्ण है। अगर हम ऐसा नहीं करते तो हम हमेशा दीवारों में जिएँगे। एक दीवार ना एक दीवार ही है, है ना? भारत में कोई ना नहीं कहता। वे कहते हैं ना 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 ना।
क्या आपने ये देखा है? ऐसा कहीं नहीं, सिर्फ़ भारत में होता है। No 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 no. उनको लगता है एक ना उन्हें नहीं रोक पाएगा।
No is a wall, yes is a doorway.
ना एक दीवार है, हाँ एक दरवाज़ा है, है ना? अगर आप अपना दरवाज़ा खोल देते हैं तो एक शैतान अंदर आ सकता है या ईश्वर अंदर आ सकता है। इस डर से कि शैतान अंदर आ सकता है, अगर आप दरवाज़ा बंद कर देते हैं तो आपने ईश्वर के लिए भी दरवाज़ा बंद कर दिया है। कितना दुर्भाग्यपूर्ण होगा, हाँ या नहीं? आपने अपना दरवाज़ा न सिर्फ़ नकारात्मकता के लिए बंद किया है, आपने अपना दरवाज़ा हर चीज़ के लिए बंद कर दिया है, क्योंकि एक बार आपके दरवाजे से कुछ नकारात्मकता अंदर आई थी। खुद के साथ ऐसा मत कीजिए। जब आप यहाँ रहते हैं तो जीवन में खतरे ज़रूर होते हैं, लेकिन क्योंकि जीवन में खतरे हैं, अगर आप जीवन की सारी संभावनाएँ बंद कर देते हैं तो ये बहुत बेतुका और दुखी जीवन बन जाएगा।
The walls that you build for self-preservation are also the walls of self-imprisonment.
जो दीवारें आप आत्मसंरक्षण के लिए बनाते हैं, वो दीवारें आत्मकैद की भी होती हैं। अगर आप खुद को सुरक्षित करने के लिए आज दीवार बनाते हैं, थोड़े समय के बाद वे आपकी जेल हो जाती हैं, है ना? तो no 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 no, आपने अपने इर्द गिर्द दीवार बना ली। क्या मैं किसी को किसी भी बात के लिए हाँ कह सकती हूँ? नहीं, ये संभव नहीं है। आपने अब भी उस किस्म की दुनिया नहीं बनाई है। ये बहुत ऊंचाई पर है। इसलिए आपको कम से कम एक छोटी दुनिया बनानी चाहिए जहाँ आप बिना नतीजे के हाँ कह सकें। ये बहुत महत्वपूर्ण है।